बाहर हुआ सबसे बड़ा मैच विनर गेंदबाज, नई प्लेइंग इलेवन आई सामने। तो भैया, भारत और अफ़गानिस्तान के बीच तीन मैचों की टी ट्वेंटी श्रृंखला का आगाज़ 11 जनवरी से होने वाला है। लेकिन इस श्रृंखला की शुरुआत से पहले अफ़गानिस्तान टीम को बहुत बड़ा या यूँ कहें कि सबसे बड़ा झटका लग चुका है और उनके कप्तान ने इसका ऐलान भी कर दिया है। 11 जनवरी से इस श्रृंखला का आगाज़ होने वाला और इन दोनों देशों के बीच पहला टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाने वाला है। लेकिन इस मुकाबले से पहले जो अफ़गानिस्तान टीम के कप्तान हैं इब्राहिम जडरान, उन्होंने बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि उनके जो सबसे बड़े या यूँ कहे कि मैच विनर गेंदबाज राशिद खान तीन की तीन मैचों की टी ट्वेंटी श्रृंखला से बाहर हो चुके हैं, क्योंकि वो बैक इंजरी से जूझ रहे हैं और अभी तक वो ठीक नहीं हो पाए। हालाँकि इब्राहिम जडरान ने यह भी कहा है कि राशिद खान टीम के साथ जुड़े हुए हैं, वो स्क्वाड के साथ ट्रैवल करते हुए नज़र आएँगे, जहाँ जहाँ टीम जाएगी वहाँ वहाँ वो उपलब्ध होंगे और युवा खिलाड़ियों को सीख देते हुए ज़रूर दिखेंगे, लेकिन वो आपको एक भी मुकाबला खेलते हुए नहीं दिखेंगे, जिस कारण ये अफ़गानिस्तान टीम के लिए बड़ा झटका है। लेकिन यूँ कहें कि जो उनके युवा और होनहार स्पिनर हैं, क्योंकि आपको भी पता है कि अफ़गानिस्तान टीम स्पिनरों की खजाना है, जहाँ पर नए युवा स्पिनर हमेशा ही उपलब्ध होते हुए दिखते हैं। कैस अहमद की बात कर लें, नूर अहमद की बात कर लें, तो हर एक युवा खिलाड़ी वहाँ पर अच्छा खासा स्पिन गेंदबाजी करता हुआ दिखता है। तो इन खिलाड़ियों के लिए ये एक ज़रूर सुनहरा मौका है, क्योंकि उनका जो सबसे बड़ा मैच विनर गेंदबाज है नहीं खेल रहा है, जिसके कारण इन युवा खिलाड़ियों को उतना मौका मिलता हुआ नहीं दिखता था। लेकिन इस श्रृंखला में ज़रूर युवा खिलाड़ियों को मौका मिलेगा, खासकर स्पिन गेंदबाजों को, जो काफ़ी टैलेंटेड माने जाते हैं, लेकिन विश्व पटल पर अभी तक अपना हुनर नहीं दिखा पाए। तो अफ़गानिस्तान टीम की नई स्क्वाड आ चुकी है, वो आपके स्क्रीन पर है। यहाँ पर राशिद खान का नाम गायब हो चुका है, अठारह सदस्यीय टीम है। राशिद खान की जगह इब्राहिम जडरान को कप्तान बनाया गया है। अगर राशिद खान होते तो राशिद खान टी ट्वेंटी की कप्तानी करते हुए नज़र आते। Rahmanullah Gurbaz wicket keeper, Ikram Alikhil, Hazratullah Zazai, Rahmat Shah, Najeeb Zadran, Mohammad Nabi, Karim Janat, Azmatullah Omarzai, Sarafuddin Ashraf, Sharafuddin Ashraf, Mujeebur Rahman, Fazalhaq Farooqi, Farid Ahmad, Naveen ul Haq, Noor Ahmad, Mohammad Salem, Qais Ahmad, Gulbadin Naib. यानी कि कैस अहमद के लिए, नूर अहमद के लिए, इन दो खिलाड़ियों के लिए बड़ा मौका है अपना हुनर दिखाने का। एक अच्छा और सुनहरा मौका राशिद खान ने दे दिया है। अगर हम बात करें पहले मुकाबले के प्लेइंग इलेवन के बारे में, जो अफ़गानिस्तान टीम की संभावित प्लेइंग इलेवन हो सकती है वो आपके स्क्रीन पे। यहाँ पर गुरबाज और जज्जाई ओपनिंग करेंगे। इनके कप्तान one down, Omarzai two down, Nabi number पाँच, डारविश रसूली नंबर छह, नजीबुल्लाह जडरान नंबर सात। यहां पर या तो कैस अहमद, करीम जनात या फिर Noor Ahmad. Noor Ahmad like to like replacement हो सकते हैं राशिद खान के, लेकिन उनका जो फॉर्म है, इधर बीच का प्रदर्शन है, उसमें गिरावट आया, जिस कारण से कैस अहमद या करीम जनात को भी खिलाया जाता है, खिलाया जा सकता है। लेकिन हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी किसकी है? नूर अहमद की है, उनको मौका मिल सकता है। मुजीबुर रहमान, नवीन उल हक, फजल हक फारूकी, ये अफगानिस्तान टीम की प्लेइंग इलेवन होने वाली है। फजल हक फारूकी, नवीन उल हक इनके सबसे प्रमुख तेज गेंदबाज होंगे। वहीं राशिद खान की अनुपस्थिति में मुजीबुर रहमान और मोहम्मद नबी स्पिन गेंदबाजी को लीड करेंगे और उनका साथ कैस अहमद या फिर नूर अहमद दे सकते हैं। उनके अलावा बात करें तो आपको बल्लेबाजी विभाग देख ही रहा है, गुरबाज जजाई, इब्राहिम जडरान, उमर जाई, नजीबुल्लाह जडरान इनके प्रमुख बल्लेबाज होने वाले हैं। तो ये पूरी की पूरी प्लेइंग इलेवन होने वाली है। ये जो टीम है ऑन the paper अच्छी खासी टीम है और भारतीय टीम को टी ट्वेंटी फॉर्मेट में खासकर अच्छी खासी टक्कर दे सकती है। तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।